So hello everyone, welcome back to my new video. Friends, आज का हमारा टॉपिक है अनुसूची और प्रश्नावली में अंतर। आज के हमारे इस वीडियो में हम अनुसूची और प्रश्नावली के बीच पाए जाने वाले अंतरों के विषय में जानेंगे। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, तो इसलिए वीडियो को पूरा एंड तक वॉच करिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। फ्रेंड्स, वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर ज़रूर करिएगा, जिससे कि ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँच सके। फ्रेंड्स, चैनल बहुत ही ज़्यादा माइनस में जा रहा है, चैनल को आप सभी के सपोर्ट की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है, तो प्लीज़ आप सभी से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सपोर्ट करिए। सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल प्लेट ज़रूर कर दीजिएगा, जिससे कि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियोस की अपडेट्स मिल सके, क्योंकि इस चैनल पर आपको इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस रेगुलर मिलती रहती हैं। तो फ्रेंड्स, चलिए बिना किसी देरी के बढ़ते हैं वीडियो की ओर और जानते हैं अनुसूची और प्रश्नावली के बीच पाए जाने वाले अंतरों के विषय में। फ्रेंड्स, प्रीवियस वीडियोस में हमने अनुसूची और प्रश्नावली के विषय में जाना था, जिसमें हमने ये जाना था कि अनुसूची और प्रश्नावली दोनों ही ऐसे एक प्रपत्र हैं जिनके ज़रिए सूचनाओं का मतलब जानकारियों का एकत्रीकरण किया जाता है, जिनका एकमात्र उद्देश्य सूचनाओं का एकत्रीकरण है। प्रीवियस वीडियोस में हमने न केवल इनके अर्थ के विषय में बल्कि इनमें पाए जाने वाले गुण और दोषों के विषय में भी जाना था। फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक उन वीडियोस को नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में आपको वो वीडियोस मिल जाएंगी, आप एक बार उन वीडियोस को ज़रूर देखें, क्योंकि आप इनके बीच पाए जाने वाले अंतर को ठीक प्रकार से समझ सके, इसके लिए उन वीडियोस को देखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। जैसे कि इनमें कुछ दोष हैं, कुछ विशेषताएं हैं, तो इन्हीं के आधार पर अनुसूची और प्रश्नावली में कुछ समानताएं भी हैं और कुछ भिन्नताएं भी हैं। आज के हमारे इस वीडियो में इनके बीच जो अंतर पाए जाते हैं, जो भिन्नताएं पाई जाती हैं, उसके विषय में जानेंगे। जैसे कि जैसा कि मैंने आपको बताया था कि अनुसूची और प्रश्नावली दोनों ही सूचनाओं को एकत्रित करने की एक प्रविधि है, जिसके ज़रिए सूचनाओं का एकत्रीकरण किया जाता है। लेकिन यहाँ पर अंतर ये है कि अनुसूची में सूचनाओं का एकत्रीकरण करने के लिए अनुसंधानकर्ता खुद सूचनादाता के पास जाता है, वहाँ पर जो भी जानकारियाँ सूचनादाता से मिलती हैं वो उन्हें अनुसूची में फिल करता है। लेकिन इसके विपरीत प्रश्नावली में ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। प्रश्नावली में जानकारियों को इकट्ठा करने के लिए सूचनादाता के पास जाने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। यहाँ पर अनुसंधानकर्ता प्रश्नावली तैयार करके डाक के द्वारा सूचनादाता के पास भेज देता है और सूचनादाता को जो भी आंसर्स देने होते हैं उन सभी आंसर्स को प्रश्नावली में फिल करके वापस डाक के द्वारा ही अनुसंधानकर्ता के पास भेज देता है। क्योंकि अनुसूची में अनुसंधानकर्ता खुद सूचनादाता के पास जाता है, तो इसलिए यहाँ पर अनुसंधानकर्ता उत्तरदाता के सम्मुख उपस्थित होता है। लेकिन प्रश्नावली में ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है, क्योंकि प्रश्नावली में डाक के द्वारा प्रश्नावली भेजी जाती है तो इसलिए यहाँ पर अनुसंधानकर्ता सूचनादाता से ना तो मिलता है और ना ही दोनों को एक दूसरे के बारे में कोई जानकारी होती है। अनुसूची प्रविधि में कार्यकर्ता को अनुसूची खुद लेकर सूचनादाता के पास जाना पड़ता है, जबकि प्रश्नावली में ऐसा नहीं होता है। प्रश्नावली को अनुसंधानकर्ता डाक द्वारा सूचनादाता के पास भेज सकता है। न केवल इतना, बल्कि अनुसूची प्रविधि में अनुसंधानकर्ता अनुसूची में लिखे गए प्रश्नों के उत्तर सूचनादाता से पूछकर खुद फिल करता है, लेकिन इसके अलावा प्रश्नावली में ऐसा बिल्कुल नहीं होता, क्योंकि प्रश्नावली डाक के द्वारा भेजी जाती है तो इसलिए प्रश्नावली को सूचनादाता खुद ही पढ़ता है और खुद ही उसके उत्तर भी उसमें लिखता है और लिखकर वापस डाक द्वारा अनुसंधानकर्ता के पास भेज देता है। क्योंकि अनुसूची में आंसर्स को अनुसंधानकर्ता खुद अपने हाथों से लिखता है तो इसलिए इस प्रविधि में अस्पष्ट लिखे जाने की कोई भी संभावना नहीं होती। मतलब कुछ भी ऐसा नहीं होता है जो कि अनुसंधानकर्ता समझ ना पाए। जो भी लिखा जाता है वो अनुसंधानकर्ता की हैंडराइटिंग में ही होता है और वही खुद लिखता है तो वो सही तरीके से लिखता है और उसे चीज़ें समझ में भी आती है। लेकिन प्रश्नावली में ऐसा बिल्कुल नहीं होता। कई बार प्रश्नावली में ऐसा हो जाता है कि सूचनादाता जो भी आंसर लिखते हैं वो अनुसंधानकर्ता को समझ में नहीं आते हैं। मतलब प्रश्नावली प्रविधि में अस्पष्ट लेख की समस्या पाई जाती है, जो कि अनुसूची में नहीं है। इनके बीच पाया जाने वाला एक अंतर यह भी है कि अनुसूची के द्वारा विस्तृत क्षेत्रों का अध्ययन नहीं किया जा सकता है, क्योंकि इस प्रविधि में अनुसंधानकर्ता को खुद अनु सूचनादाता के पास जाना पड़ता है, या तो अनुसंधानकर्ता खुद जाए या फिर अपने कार्यकर्ताओं को भेजे सूचनाओं का एकत्रीकरण करने के लिए। तो इसलिए कई बार सूचनादाता ऐसे ऐसे स्थान पर रहते हैं कि वहाँ दूर दूर तक जाना संभव नहीं हो पाता है। लेकिन इसके अलावा प्रश्नावली में ऐसी कोई भी समस्या नहीं होती है, क्योंकि यहाँ पर प्रश्नावली डाक के द्वारा सूचनादाता के पास भेजी जाती है, तो सूचनादाता कहीं पर भी क्यों ना रहते हो, प्रश्नावली डाक के द्वारा उन तक भेजी जा सकती है और उनसे सूचनाएँ भी एकत्रित की जा सकती हैं। प्रश्नावली में इस प्रकार की किसी भी समस्या का सामना नहीं करना पड़ता है। सरल शब्दों में कहें तो अगर क्षेत्र के आधार पर हम देखें तो अनुसूची के द्वारा हम विस्तृत क्षेत्र का अध्ययन नहीं कर सकते हैं, लेकिन प्रश्नावली का यूज़ करके हम विस्तृत क्षेत्र का अध्ययन कर सकते हैं। न केवल इतना, बल्कि दोनों ही प्रविधियों में धन और समय के आधार पर भी अंतर पाया जाता है, क्योंकि अनुसूची में अनुसंधानकर्ता को खुद सूचनादाता के पास जाना पड़ता है, फिर चाहे वह कितनी ही दूर क्यों ना हो, वहाँ पर जाकर अनुसंधानकर्ता सूचनादाता से प्रश्न पूछकर उनके द्वारा दिए गए उत्तरों को अनुसूची में फिल करता है, मतलब उनसे सूचनाएँ एकत्रित करता है। तो ऐसे में न केवल उसका ज़्यादा समय व्यर्थ जाता है, व्यतीत होता है, बल्कि उसका धन भी व्यय होता है।
जबकि प्रश्नावली में अनुसंधानकर्ता को ऐसी समस्या का सामना नहीं करना पड़ता है, क्योंकि यहाँ पर प्रश्नावली डाक के द्वारा भेजी जाती है तो वे प्रश्नावली को डाक के द्वारा भेजकर सूचनादाता से सूचनाएँ एकत्रित कर लेते हैं, जिसके कारण ना तो उनका ज़्यादा समय व्यय होता है और ना ही अधिक धन व्यय होता है। तो फ्रेंड्स, ये थी जानकारी अनुसूची और प्रश्नावली में पाए जाने वाले अंतर के विषय में। उम्मीद करती हूँ कि वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। फ्रेंड्स, ये वीडियो कंप्लीट नहीं है because video बहुत ज़्यादा लॉन्ग हो रहा था, तो इस वजह से मैंने यहाँ पर इस वीडियो को टू पार्ट्स में बनाया है। आपको सेकंड पार्ट जल्दी ही चैनल पर प्रोवाइड करा दिया जाएगा। वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इसलिए इसे बिल्कुल भी मिस मत करिएगा, इसे ज़रूर देखिएगा, क्योंकि अक्सर पेपर में ये क्वेश्चन आ जाता है कि अनुसूची और प्रश्नावली में क्या अंतर पाया जाता है, इनके बीच जो डिफरेंस है उसके बारे में पूछा जाता है। वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिल सके इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल प्लेट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। फ्रेंड्स, वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर ज़रूर करिएगा, जिससे कि ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके। आप सभी से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सपोर्ट करिए। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई जानकारियों के साथ।